क्या आप जानते हैं आपकी चाइल्डहुड डेवलपमेंट कैसे आपकी एडल्ट रिलेशनशिप्स और सोशल लाइफ को डिस्क्राइब करती है? अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ Psychologist Hajra Batool और आज का हमारा टॉपिक है the attachment theory. Psychologist John bowlbay का कहना ये था कि बचपन में हमारी जैसी हमारे primary caregivers के साथ रिलेशनशिप या अटैचमेंट होती है, उसका असर लाइफ लॉन्ग हमारी पर्सनालिटीज़ पर आ जाता है। मतलब जो अटैचमेंट हमें अपने primary caregiver से मिलती है, हम आने वाली ज़िंदगी में उसी हिसाब से बाकी लोगों से अटैच होते हैं। ब्रिटिश Psychologist John bowlbay ने चार डिफरेंट अटैचमेंट कैटेगरीज को डिस्क्राइब किया था। हम उनको समझने के लिए फोर डिफरेंट फैमिलीज़ की एग्जाम्पल ले लेते हैं। उनको हम नाम दे देते हैं A B N C D और चारों के पास एक एक बच्चा है। अब देखें, फैमिली ए के पेरेंट्स बच्चे को प्रॉपर टाइम, अटेंशन, केयर देते हैं। मतलब ये कि बच्चे को इस अटैचमेंट में कोई भी डर खौफ नहीं होता, क्योंकि उसे यकीन होता है कि उसके पास कुछ लोग ऐसे हैं जिन पे वो डिपेंड कर सकता है। ऐसे बच्चे फ्यूचर में जाके कॉन्फिडेंट और क्रिएटिव बनते हैं और इनके सोशल रिलेशंस भी बहुत अच्छे बल्कि हेल्दी होते हैं। इस अटैचमेंट को हम सिक्योर स्टाइल अटैचमेंट कहते हैं। फैमिली बी के पेरेंट्स अपनी प्रोफेशनल या पर्सनल लाइफ में बहुत ज़्यादा बिज़ी होते हैं और उनके पास अपने बच्चे के लिए बिल्कुल भी टाइम नहीं होता। मतलब ये कि उनका बच्चा इग्नोर हो रहा है। ऐसे बच्चे हद से ज़्यादा इमोशनल और इनसिक्योर होते हैं क्योंकि उनकी बेसिक सेफ्टी नीड्स पूरी नहीं हो रही होती उनके primary caregiver से। ऐसे बच्चे बड़े होकर भी इनसिक्योर ही रहते हैं और बहुत ज़्यादा एंजाइटी का शिकार होते रहते हैं। इनके सोशल रिलेशनशिप्स भी डिस्टर्ब होते हैं क्योंकि एक तो ये अकेला रह नहीं सकते और दूसरा इन्हें छोड़ दिए जाने का खौफ हमेशा रहता है। इसी वजह से ऐसे बच्चे बड़े होकर attention seeker type personality develop कर लेते हैं। इस अटैचमेंट को bowlbay ने एम्बीवर्ट या एंशियस एम्बीवर्ट अटैचमेंट कहा। नंबर थ्री, फैमिली सी के पेरेंट्स अपने बच्चे को कोई इंपॉर्टेंस नहीं देते, उसकी बेसिक हेल्थ, फूड, नरिशमेंट की नीड्स को नज़रअंदाज करते हैं। बच्चा अगर कोई मसला भी लेके आए तो उसे सीरियसली नहीं लेते, बच्चे के रोने को अवॉइड करते हैं। अब क्योंकि माँ बाप इन चीज़ों पर ध्यान नहीं देते तो बच्चा अपनी बेसिक सर्वाइवल नीड्स पूरी करने की स्ट्रगल ख़ुद करता है। अब इससे होता यह है कि फर्स्टली तो उस बच्चे में अकेलापन, एंजाइटी और उदासी ये सारी चीज़ें आ जाती हैं, लेकिन सेकंड जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है पॉजिटिव वो ये है कि वो इन इमोशंस को साइड करके अपनी बेसिक नीड की स्ट्रगल जब खुद करता है तो वो टाइम से पहले सेल्फ डिपेंडेंट हो जाता है। ऐसे बच्चे फ्यूचर में बड़े होकर किसी से ज़्यादा ताल्लुकात नहीं बनाते, ना किसी से क्लोज़ होते हैं, ना ज़्यादा उम्मीदें वाबस्ता करते हैं और ना ही किसी पे डिपेंड करना इनको पसंद होता है। इवन दो ये किसी की हेल्प लेना भी पसंद नहीं करते, फिर चाहे वो इनका पार्टनर ही क्यों ना हो जो इनके साथ बहुत कोऑपरेटिव हो। इस टाइप को हम Avoidant attachment कहते हैं।
अब बात करते हैं फैमिली डी की। ये पेरेंट्स अपने बच्चे की बेसिक सर्वाइवल नीड्स तो पूरी करते हैं, लेकिन उसकी जो इमोशनल नीड्स हैं, जो अटेंशन, केयर और टाइम उस बच्चे को चाहिए, वो प्रोवाइड नहीं करते। बच्चे इस कंडीशन में एक डिसऑर्गेनाइज बिहेवियर करने लग जाते हैं। मिसाल के तौर पे जब पेरेंट्स दूर जाएं तो बच्चा रो रहा है कि बस पेरेंट्स चाहिए चाहिए, उनके लिए रो रहा है। लेकिन जब पेरेंट्स आ जाएं, वापस आ जाएं, तो दो कंडीशन होती है, या तो बच्चा कॉन्स्टेंटली रोता ही रहता है, या फिर पेरेंट्स के सामने कोई आ, कह लें पेरेंट्स से दूर भाग जाएगा या कोई और बदतमीज़ी वाली हरकत कर देगा। मतलब ये कि वो फियर और क्रेविंग दोनों का मिक्सचर एट अ टाइम एक ही टाइम में उसके बिहेवियर में होता है। और यही बिहेवियर उनका फ्यूचर में भी रहता है। मतलब वो एक कंफ्यूजन सी रहती है हमेशा उनके सोशल रिलेशंस में। मतलब एक चीज़ चाहिए भी, उसकी क्रेविंग भी है, बट एक चीज़ का डर भी है, उसी चीज़ का डर भी है, फियर और क्रेविंग दोनों चीज़ें। जैसे कि वो चाहते हैं कि लोग उन्हें पसंद करें, उन्हें दोस्त बनाएं, लेकिन दूसरी तरफ किसी के करीब आने से वो इतने खौफज़दा होते हैं कि उसे खुद ही दूर कर देते हैं। इस टाइप को हम डिसऑर्गेनाइज attachment style कहते हैं। वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आप आने वाली और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देख सकें। Thank you.